हे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। Welcome back to another game play video. तो जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा भाई कि पिछले वाले वीडियो में भाई हम लोगों ने हायर कर लिया था अपना एम्प्लॉय, जो भाई भिखारी भीख मांगता था उसे हम लोगों ने भाई अपना एम्प्लॉय बना लिया है। और मुझे लगता है उसने अपना काम जो है वो शुरू भी कर दिया होगा, और मुझे लगता है भाई उसने अपना काम भी शुरू कर दिया होगा। तो चलो देखते हैं भाई, पहुंच गए हैं हम लोग अपने ऑफिस। और कहाँ गया वो एम्प्लॉय? ओ भाई उसने अपना काम शुरू कर दिया। वो देखो भाई, वो कूड़ा उठाकर डस्टबिन में डाल रहा है। और अभी ये केवल कूड़ा ही उठाएगा क्योंकि भाई इसको आगे भी कोई काम देने के लिए हमें स्किल पॉइंट की ज़रूरत होगी। मतलब कि ये या तो कूड़ा उठाएगा या तो गाड़ी धुलेगा, और गाड़ी धुलवाने के लिए हमें और स्किल पॉइंट चाहिए। तो भाई उसको अनलॉक करके हम लोग भाई इससे जो है कार वॉश करवा सकते हैं। ये देखो 2 स्किल पॉइंट चाहिए, मेरे पास अभी एक ही है। तो जैसे ही 2 होता है ये हम अनलॉक कर देंगे। फिर हमें भाई जो है ना वो हमें गाड़ी भी धुलने की ज़रूरत पड़ेगी नहीं, ये अपना कर दिया करेगा, बस हम अंदर लाकर पार्क करेंगे। तो अभी हम लोग चलते हैं क्योंकि आज ऑक्शन है और ये रही अपनी फरारी, तो इसको लेकर चलते हैं और चेक करते हैं भाई ऑक्शन में कौन सी गाड़ी आई हुई है। क्योंकि वैसे ज़्यादातर मतलब सभी गाड़ियाँ हमने ख़रीद ली है इस गेम की, केवल एक ही बची है अभी, Dodge Viper है, वो भी मिल जाए तो भाई सारी की सारी गाड़ियाँ हम लोग खरीद चुके होंगे अगर Dodge Viper मिल जाएगी तो। चेक कर लेते हैं, वैसे तो मिल सकती है, नहीं भी मिल सकती है भाई, कुछ कहा नहीं जा सकता है। तो ये रहा भाई अपना ऑप्शन। तो यहाँ से हम लोग आराम से कैमरा एंगल चेंज करके इसको चेक कर लेते हैं। इसको थोड़ा और पास लाते हैं अपनी गाड़ी को, और अभी हम लोग आसानी से चेक कर पाएंगे। यहाँ पर ये पहली गाड़ी है भाई ऑडी Q7 है। उसके बाद फिर देखते हैं दूसरे नंबर पर। अबे एक मिनट भाई, ये दूसरे नंबर पर ओ भाई Dodge Viper मिल गई यार। ओ भाई साहब Dodge Viper मिल गई, ये बढ़िया है भाई ना। Dodge Viper भी बहुत आसानी से, मतलब आसानी से तो नहीं मिली पर मिल गई, जिसकी हमें भाई इतने दिनों से तमन्ना थी, मतलब जिसका हम वेट कर रहे थे भाई, वो हमें गाड़ी मिल चुकी है। इसके बाद यहाँ पर सुपरा है और लास्ट नंबर पर अपनी स्कोडा है। तो भाई तीसरे नंबर पर Dodge Viper है और भाई अभी हम उसको ख़रीदने वाले हैं। इतने दिनों से मैं जो ख़रीदने का ट्राई कर रहा था ना भाई, वो हमें मिल गई। तो जो है Dodge Viper वो लगभग $1 मिलियन की आती है, या फिर थोड़ा महंगा होगी तब भी 1.2 या 1.3 मिलियन तक आ जाएगी, जबकि अपने पास 2.5 मिलियन से भी ज़्यादा है। और टिकट मैंने ले लिया है, तो चलो भाई चलकर वेट करते हैं अपने ऑप्शन के लिए। लेकिन तब तक मैं अपनी फ़रारी को धुल लेता हूँ क्योंकि भाई रात में गंदी हो गई थी, सुबह हमने इसको धुला नहीं, ऐसे ही लेकर चले आए। तो भाई इसकी सफाई भी कर लेते हैं। वैसे धुलने के बाद भी ये थोड़ी गंदी तो लगती है, ग्राफिक्स उतने ज़्यादा बेटर है नहीं। और भाई डेवलपर्स ने बोला था कि इसके ग्राफिक इंप्रूव किए जाएंगे, पर ऐसा कुछ तो हुआ नहीं। केवल भाई एक छोटा सा अपडेट था जिसमें हम लोग एम्प्लॉय हायर कर सकते हैं और गाड़ी हमने अभी धुल ली है। तो चलो भाई चलकर जो है हम लोग वेट करते हैं अपने ऑक्शन स्टार्ट होने का। वैसे हम लोग कुछ और भी कर सकते हैं वैसे, पर करने के लिए अपने पास कुछ है नहीं। ड्रैग रेस करने जाएंगे तो ऑक्शन भी ख़त्म हो जाएगा। अभी तो वेट करते हैं।
A few moments later.
और भाई अपना ऑक्शन शुरू होने में केवल और केवल 3 सेकेंड बचे हुए हैं और भाई यहाँ पर बस अपना ऑक्शन जो है वो शुरू हो चुका है। तो बस पहली गाड़ी यहाँ पर बाहर आ चुकी है जो कि है भाई अपनी स्कोडा ऑक्टा। इसको हम लोग लेने वाले तो नहीं थे पर ख़रीद लेते हैं ना, वेट करना पड़ेगा, नहीं तो यार ये लोग काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा देते हैं गाड़ियाँ ख़रीदने में। तो हम लोग भाई ना यहाँ पर वेट करते हैं, वो भी ज़्यादा ज़्यादा करेंगे ताकि भाई हम लोगों का कम टाइम ख़राब हो। और भाई पैसे तो अपने पास काफ़ी ज़्यादा है, हम चारों गाड़ियाँ ही खरीद सकते हैं। तो पहली मैंने खरीद ली है, दूसरी अपनी सुप्रा है, सुप्रा भी हम लोग खरीदने वाले हैं। 50,000 से इसकी भी बिड शुरू है। वैसे 1 लाख तक तो आराम से इसको भी हम लोग खरीद लेंगे। 1 लाख तब भी मैंने ज़्यादा बोल दिया, लगभग 70,000 तक भी आराम से हम लोग खरीद लेंगे। देखते हैं कितने तक जाती है। वैसे तो यहाँ पर 59,000 की है। अबे भाई 59,000 में ही हमने खरीद ली और आ गई अपनी Dodge Viper, जिसका हमें वेट था भाई इतने ज़्यादा दिनों से। वैसे ज़्यादा डैमेज नहीं है पर हाँ 17% डैमेज है, जो कि ज़्यादा नहीं बहुत थोड़ा है। और इसकी जो बिड है वो भाई 7 लाख से शुरू है, 8 लाख पहुंच गई। मुझे लगता है 1.1 मिलियन तो आराम से जाएगी भाई इसकी बिड। तगड़ी गाड़ी है, रेयर गाड़ी है भाई, आसानी से मिलती नहीं है, तो इतना तो जाएगी ही। देखते हैं कितना जाएगी। अरे भाई 1 मिलियन में ही मिल गई, मुझे लगा 1.1 मिलियन तक जाएगी पर 1 मिलियन में ही मिल गई है। तो भाई ये देखो, ये रही अपनी Dodge Viper. वैसे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रही है पर भाई थोड़े से और ग्राफिक्स में इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत तो है। ग्राफिक्स थोड़े बहुत और इम्प्रूव होंगे तो भाई एक नंबर लगेगी अपनी ये गाड़ी। तो फिलहाल अभी हम लोग वेट करते हैं यार ऑक्शन ख़त्म होने का, और कोई चारा भी तो नहीं है वेट करने के अलावा भाई। अरे यार ये देखो, पता नहीं ये क्या है ना, छोटे छोटे ग्लिचेस अभी भी अपने इस गेम में हैं, इसको फिक्स करना है भाई। अभी देखो कब करेंगे। ये देखो ये स्क्रीन जो है वो अपने आप ही ना हिलने लगती है, पता नहीं ऐसा क्यों होता है भाई। यहाँ करंट भी तो नहीं लगता गेम में, क्योंकि मैं गेम खेल रहा हूँ, नहीं तो मुझे भी लग जाता। और भाई ये तब से हो रहा है जब अभी इन लोगों ने एक छोटा सा अपडेट लाया था जिसमें इन्होंने कुछ बग फिक्स किए थे। ये फिक्स करने के अलावा मुझे लगता है भाई इन लोगों ने कुछ बिगाड़ दिया इसमें, जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है। फरारी हमने अपनी टो कर दी है ऑफिस के पास, क्योंकि हम भाई Dodge Viper लेकर जाएंगे यहाँ से। तो भाई यहाँ पर अपना ऑक्शन जो है वो पूरा हो चुका है, ख़त्म हो चुका है। 3 गाड़ियाँ हमने खरीद ली है, इन दोनों को भी हम लोग जो है टो कर देंगे और अपनी Dodge Viper को हम लोग चला कर लेकर चलेंगे। फिलहाल यहाँ पर इसको टो करते हैं और ये हो क्यों नहीं रहा भाई, एक मिनट, एक मिनट यार, ये पहले जैसा था वैसे फिर हो गया यार। थोड़े बहुत बग्स तो आ चुके हैं यार। पहले भी ऐसा होता था कि ऑक्शन की गाड़ी हम लोग टो नहीं कर पाते थे और अभी फिर से ऐसा होने लगा है। मुझे लगता है भाई फिर से वही दिक्कत आने लगी है इसमें। और मुझे लगता है यार कि अभी हमें ना ये गाड़ियाँ जो है वो चला कर ले चलनी पड़ेगी। तो अभी इसको छोड़ते हैं। ये रही अपनी Dodge Viper, इसको देखो भाई क्या ही लग रही है, एक नंबर कार है। और आगे से पीछे से ऊपर से भाई हर जगह से बढ़िया है ये कार है भाई। एक मिनट, इसका इंटीरियर तो देखा ही नहीं, क्या ही मतलब बढ़िया इंटीरियर है। पर अपना जो इंटीरियर है वो मुझे लगा भाई फरारी का थोड़ा बेटर था। और वैसे अच्छा तो सारी गाड़ियों का ही इंटीरियर है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, सभी बढ़िया है। तो इसको लेकर चलते हैं भाई, काफ़ी बढ़िया गाड़ी है। तो इसका सबसे पहले हम लोग कलर चेंज करवाएंगे। वाइट है उतनी ज़्यादा जम नहीं रही है, रेड या फिर येलो, ये दोनों कलर में से एक कलर मैं सोचा हूँ। वैसे ब्लू भी हम करवा सकते हैं, ब्लू भी अच्छा लगेगा।
देखते हैं कौन सा अच्छा लगेगा वही हम लोग करवाएंगे। वैसे मुझे ज़्यादातर गाड़ियाँ भाई येलो या फिर रेड में ही अच्छी लगती हैं। वैसे ब्लैक भी काफ़ी ज़्यादा मतलब ठीक है, पर यार इस गेम में ना वो ब्लैक जमता नहीं है गाड़ियों के ऊपर। तो ये रहा भाई, यहाँ से सबसे पहले अपना रेसिंग किट वगैरह लगवाएंगे, जो भी चीज़ें इसमें नहीं है, और इसका नंबर प्लेट भी हम लोग जो है वो बदलेंगे। तो ये रहा भाई, इसमें रेसिंग किट नहीं थी, इसको लगा दिया है। NOS नहीं लगा था यानी कि नाइट्रो, उसको भी लगवा दिया है। लाइट वगैरह हम चेंज नहीं करेंगे यहाँ पर। हाँ, नंबर प्लेट हमें चेंज करनी है, पर उससे पहले हमें व्हील चेंज करना है। तो कौन सा व्हील लगाऊँ, काफ़ी ज़्यादा मतलब वैरायटी के व्हील हैं, पर यहाँ पर ना कुछ जम नहीं रहा यार इस Dodge Viper के ऊपर। देखते हैं कौन सा अच्छा लगेगा। वैसे ये वाला ठीक लग रहा है, ये बढ़िया लग रहा है। और देख लेते हैं आगे, ये भी ठीक लग रहा है, इसी को कर दें क्या, चलो इसी को कर देते हैं। तो अभी भाई अपनी नंबर प्लेट की बारी आती है। ये है कैलिफोर्निया की, हम लोग लगाएंगे। और यहाँ पर हम नाम लिखने वाले हैं। एक भाई ने मुझे कमेंट किया था जिसका नाम है भाई शिवम। तो शिवम भाई ये रहा आपका कमेंट और ये रहा आपका नाम, आपका नाम मैंने लिख दिया है। और अगर आप लोग भी चाहते हैं कि आपका नाम भाई यहाँ पर लिखा जाए तो आप लोग कमेंट करिए। जो फर्स्ट 3 कमेंट होगा भाई उनके नाम मैं लिख दूंगा यहाँ पर अपनी कार के नंबर प्लेट पर। तो फिलहाल शिवम भाई का मैंने लिख दिया है। तो अभी चलते हैं अपनी कार को लेकर। अब इसका कलर चेंज करवाएंगे। देखो भाई कार तो वैसे बढ़िया है, पर ग्राफिक्स जो है वो थोड़े कम बढ़िया हैं, अच्छे हैं पर यार एकदम डिसेंट से हैं ना, बहुत अच्छे हैं ना बहुत बेकार हैं। तो इसको अच्छा होने की ज़रूरत है। तो फिलहाल यहाँ पर इसका हम लोग कलर चेंज करते हैं। और मुझे लगता है भाई काफ़ी ज़्यादा टाइम बीत गया है, मतलब कि रात होने ही वाली है, थोड़ी ही देर में रात हो जाएगी। 7 बज चुका है, 8 बजे रात हो जाती है। वैसे यार ब्लैक काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रही है, पर रेड हम लोग करवा दें यार। रेड करवाने के बाद ना अपनी गाड़ी गंदी बहुत लगती है यार। ये देखो ऐसा लग रहा है ना पूरा गर्दा जमी हुई है अपनी कार के ऊपर। तो मैं सोच रहा हूँ इसको येलो करवा दें या फिर ब्लू। ब्लू में भी वही हाल है। और इसको ब्लैक तो मैं करवाऊँगा नहीं, क्योंकि ब्लैक मतलब मुझे अच्छा नहीं लगता ब्लैक, पता नहीं क्यों। तो येलो ऐसे ठीक लग रहा है, येलो करवा देते हैं। तो यार गर्दा तो इस पर भी दिखाई दे रही है, ऐसा लग रहा है भाई पूरी मिट्टी की मिट्टी पड़ी हुई है। तो चलो बाद में धुलाई कर देंगे। वैसे अपनी गाड़ी थोड़ी बहुत गंदी है, ज़्यादा गंदी नहीं है, ये बस ग्राफिक्स का कमाल है जो आप लोगों को गंदी लग रही है। तो फिलहाल यहाँ पर हमने कलर भी चेंज कर दिया है, तो अपनी गाड़ी को लेकर चलते हैं। अभी वैसे रात होने वाली है, नहीं तो हम लोग ड्रैग रेस करने चलते, तो ड्रैग रेस चल ही लेते हैं भाई, थोड़ा टाइम तो बचा हुआ है। नहीं रात हो गई भाई, अभी ड्रैग रेस नहीं चलेंगे। अभी हम लोग यार गाड़ी को अपने पार्क करेंगे ऑफिस के अंदर और भाई चलेंगे कंटेनर पर सोने, अपनी रात बिताने। वैसे हम लोग रात में भी तो कर सकते हैं ना, एक मिनट, ड्रैग रेस तो रात में भी होती है, पर जाने दो अभी नहीं करना है, दिन में करेंगे हम लोग ड्रैग रेस। फिलहाल यहाँ पर गाड़ी को खड़ी करते हैं और भाई चलते हैं यहाँ से कंटेनर पर। वैसे गाड़ी अपनी काफ़ी ज़्यादा ठीक लग रही है। और हाँ अभी हमने सारी की सारी गाड़ियाँ खरीद ली है भाई इस गेम में जितनी भी है। वैसे लगभग 10-11 गाड़ी है, ज़्यादा है भी नहीं। तो हमने फ़िलहाल सारी की सारी भाई बाइक कर ली है और सारी हमने चला कर भी चेक कर ली है। और अभी हम लोग पहुंच चुके हैं अपने नेबरहुड और अपना घर कहाँ गया, ये रहा भाई जो हमने ख़रीदा था। वैसे ज़्यादा महंगा तो नहीं था, पर हाँ $60,000 का था।
तो भाई यहाँ पर सोते हैं इस बेड पर। और फिलहाल आज हमने काफ़ी ज़्यादा मतलब केवल ख़रीदा है, तो इतना ये माइनस में बता रहा है। और सुबह हो गई है तो अभी चलते हैं। आज कार मार्केट ओपन है। वैसे कार मार्केट ओपन होने से कोई दिक्कत नहीं है, हमें कार अभी ख़रीदनी है नहीं, काफ़ी ज़्यादा कार अपने पास है। फिलहाल चलते हैं ऑफिस में, और ऑफिस पहुंचने के बाद हम लोग चलेंगे ड्रैग रेस। लेकिन उससे पहले यार मैंने दो फरारी ख़रीदी थी अभी थोड़े टाइम पहले। और भाई ये रहा अपना जो मतलब ये इसको क्या बोलेंगे, सर्वेंट नहीं, सर्वेंट तो नहीं बोलेंगे, एम्प्लॉय। यार मैं भूल जाता हूँ पता नहीं कैसे। हाँ, अपना एम्प्लॉय जो है वो भाई अपने काम पे लग चुका है, अपनी सफाई कर रहा है, अभी जो इसका काम है वो कर रहा है। तो ये रही अपनी Dodge Viper, इसको लेकर चलते हैं। हाँ, ये 17% जो है वो डैमेज भी थी, तो इसको हमें रिपेयर भी करवाना है। और वहाँ पर सामने अपनी दो फरारी खड़ी हुई है यार, मैंने उसको 3-4 दिन से वहीं पर मतलब पार्क कर रखा है। और भाई इन दोनों का ना मतलब यार एकदम धंधा भी एकदम बैठ गया होगा, क्योंकि यहाँ गाड़ियाँ खड़ी रहती है। और ये देखो भाई, ये पता नहीं कैसा ग्लिच आ जाता है, जब यहाँ पर गाड़ियाँ खड़ी रहती है दूसरी गाड़ी आ नहीं पाती है। मतलब जब से मैंने ये दोनों कार यहाँ पर पार्क करी है भाई, तब से इन दोनों का धंधा एकदम मंदा चल रहा है, मतलब कि ख़त्म ही है तब से, मतलब गाड़ियाँ आ ही नहीं रही है तो चलेगा क्या। अभी फ़िलहाल Dodge Viper को अपने, एक मिनट यार ये टो होगी नहीं, इसको चला कर ले जाना पड़ेगा। तो इसको चलो वहाँ पर ले जाते हैं। और जो 17% यानी कि थोड़ी सी डैमेज है उसको हम लोग रिपेयर करवा लेते हैं। और जब तक ये रिपेयर होगी तब तक हमारे पास दो फरारी है भाई, उसमें जो है हमें वो रेसिंग किट वगैरह सारी चीज़ें लगवानी है, तो उसको भी लगवा देते हैं जब तक ये हो रही है भाई अपना रिपेयर। तो चलते हैं भाई, अपनी फरारी दोनों कहाँ है, वो रही भाई सामने अपनी दोनों की दोनों फरारी। तो चलते हैं इसको उठाते हैं। वैसे ये 3 फरारी है, दो जो है वो आपको आसानी से मिल जाएगी, तीसरी वाली रेयर है। तो इसको चलते हैं भाई लेकर। एक मिनट, इसका गेट किधर है, ये रहा, ये रहा भाई इसका गेट। अंदर बैठते हैं और अभी इसको स्टार्ट करके लेकर चलते हैं। इसको मॉडिफाई करवाना है। तो भाई ये रही अपनी शॉप, तो यहाँ पर इसको लेकर आ गए हैं हम लोग। तो अभी नीचे उतरते हैं और भाई इस बंदे से पूछते हैं इसमें क्या क्या नहीं लगा है। वैसे काफ़ी ज़्यादा चीज़ें इसमें नहीं लगी, जैसे TCS, turbo, NOS, तो ये सारी चीज़ें मैंने लगवा दी है। और मैं सोच रहा हूँ यार ड्रिफ्ट किट खरीद ही लिया है, चलो रेसिंग किट फ़िलहाल लगा कर रखते हैं। और सस्पेंशन तो पहले से ही भाई डाउन है। और यहाँ पर ये रही अपनी कैलिफोर्निया की नंबर प्लेट। तो यहाँ पर मैं लिखने वाला हूँ भाई एक बंदे का नाम जिसने मुझसे शाउट आउट मांगा था, उसका नाम है गेमिंग शॉट, गेमिंग शॉट उसका नाम है भाई। तो गेमिंग शॉट, एक मिनट भाई, गेमिंग शॉट भाई तुम्हारा पूरा नाम नहीं आ रहा है, तो गेमिंग शॉट में मैं जी हटा दे रहा हूँ, क्या जी हटा दूँ यहाँ से, गेमिंग शॉट हो जाएगा। गेमिंग शॉट भाई आपको यहाँ पर एक बिग शॉट आउट। और यहाँ पर कैलिफोर्निया की नंबर प्लेट हम लोग लगा देते हैं। और इसके बाद भाई इसको कर देते हैं यहाँ से टो। उसके बाद अपनी दूसरी वाली फरारी लेकर आएंगे भाई, उस पर भी एक बंदे का नाम लिखना है जिसने भाई कमेंट करके बोला था कि भाई गाड़ी में मेरा नाम लिखना। अभी अपनी जो Dodge Viper है वो लगभग रिपेयर हो चुकी होगी, पर ये अपना काम है भाई जो पहले इसको निपटा लेते हैं, उसके बाद Dodge Viper लेकर चलेंगे हम लोग, ड्रैग रेस करेंगे। तो ये रही भाई अपनी फरारी, तो इसमें बैठते हैं यार, इसका गेट ये रहा। अबे यार इंटर का ऑप्शन आ जा भाई, ये रही इंटर, हम लोग हो गए हैं अभी, इसको लेकर चलते हैं। अबे भाई यार गाड़ी को उड़ाना नहीं है, आराम से चलना है। ये पहुंच गए हम लोग।
तो ये रहा ये बंदा। वैसे मुझे लगता नहीं इसमें भी काफ़ी ज़्यादा चीज़ें लगवानी पड़ेगी। रेसिंग किट, यहाँ TCS, turbo, NOS सारी चीज़ें लगवा दी है। सस्पेंशन थोड़ा ऊपर है, इसको भी डाउन करना है तो इसको डाउन कर देते हैं एकदम। और इसके बाद यहाँ पर नंबर प्लेट की बारी आती है तो कैलिफोर्निया की नंबर प्लेट लगवाते हैं। और इस बार भाई एक ऋतिक नाम का ये बंदा है भाई, ये जो हमारे सब्सक्राइबर हैं, इन्होंने हमें कमेंट किया था, तो इनका नाम भी ये रहा भाई ऋतिक भाई, आपका नाम मैंने लिख दिया अपनी ये फरारी पर। तो ये फरारी आपकी हो गई है, आओ और लेकर जाओ इस फरारी को। अभी फ़िलहाल हम लोग चलते हैं। वैसे 3 का शाउट आउट देना था मुझे, तीनों का मैंने नाम लिख दिया अपनी गाड़ी पर। ये रही अपनी Dodge Viper, इसको लेकर चलते हैं और ड्रैग रेस चलेंगे, क्योंकि Dodge Viper भाई हर गाड़ी खरीदने के बाद हम सीधा चलते हैं ड्रैग रेस। तो वैसे इसके साथ भी होना चाहिए। कल तो थोड़ा लेट हो गया था, रात हो गई थी, जिस वजह से हम जा नहीं पाए, पर आज हम चलेंगे भाई ड्रैग रेस और देखेंगे वहाँ पर कौन सी गाड़ी आई हुई है। तो भाई ये हम पहुँच चुके हैं अपने ड्रैग रेस और यहाँ पर दो गाड़ियाँ वैसे आई हुई हैं, दोनों ही मतलब काफ़ी ज़्यादा सस्ती गाड़ियाँ हैं, मतलब कोई रेसिंग कार ऐसे लग नहीं रही है। तो इससे हम लोग रेस करते हैं। वैसे $300 की रेस है, देखते हैं क्या हाल होता है। वैसे भाई अगर निसान GTR को छोड़ दो तो किसी भी कार से अपनी जो ड्रैग रेस है वो सही से हुई नहीं है। देखते हैं Dodge Viper से कैसी होती है। तो फिलहाल हम लोग Dodge Viper लेकर आ तो गए हैं, जीतेंगे या नहीं वो तो अभी पता चल जाएगा। तो यहाँ पर अभी इंजन करते हैं ऑन और भाई गाड़ी में पहला गियर लगाकर इसको आगे लाकर आते हैं, क्योंकि भाई ये पहली रेस है तो हमें बहुत ध्यान से करना है। मुझे लगता है बहुत ही आराम से अगर हम गियर भाई टाइम्स पे अगर शिफ्ट कर पाएँ तो आराम से हम लोग रेस जीत जाएंगे, क्योंकि नाइट्रो वगैरह मैंने लगा कर रखा है इस पर। तो भाई यहाँ पर अभी मैंने स्टार्ट कर दिया दूसरे गियर पर, और भाई यार तीसरा गियर में थोड़ा लेट बोल रहा है भाई। तीसरे गियर, अब यार 30 की स्पीड में मैंने तीसरा गियर लगाया तब भी लेट हो गया है क्या? एक मिनट यार, ये नाइट्रो भी काम नहीं करता ऐसी गाड़ियों में। भाई क्या हार गया, कितनी बेकार सी गाड़ी से हारा हूँ मैं। 30 की स्पीड पे मैंने तीसरा गियर लगाया यार, ये लोग बोल रहे हैं फिर भी जो है लेट हो गया है। मैं करूँगा इन्हें ड्रैग रेस। तो चलते हैं अभी वापस अपने ऑफिस। और इस वाले वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.